नमस्कार आप देख रहे हैं प्रगति मीडिया जैसे कि आप जानते हैं कि कोरोना वाइरस से पूरा देश नहीं बलकि पूरी दुनिया ही परिशान है और हर जगे पे लोगडाउन के स्तिती बनी हुई है लोगडाउन ही इसका एक उपाय माना गया है कोरोना वाइरस से काफी लोगों का नुक्सान हुआ है काफी लोगों की जान गई है वा काफी लोगों को कई तरह के परिशानिया आई है लोगडाउन हमारे भारत देश में बहुत जरूरी माना गया था इसलिए हमारे माने प्रदानमंदी जी ने लोगडाउन किया था लोगडाउन को लेके काफी की चड़चा आई हैं की लॉकडाउन गिलत था या कुछू लोगों ने यह कहा की लॉकडाउन को नहीं करना चाहिए लेकिन वास्तिकハハी रूप में देखा जाये तो लॉकडाउन ही हमारे भारत देश को बचाने का एक मात रुपाई था यह एक मात रुपाई है हमारे देश में अभी फिलाल में कोरणा केस के जो केस देखे जा रहे हैं वो करवन यसे प्यास किया जा रहा है कि हम कॉरोना वाइरस को जाता से ज्यादा फेलने से रोके हैं इसके लिए हमारे डॉक्टर्स पुलिस हमारे प्रशासन वह हमारी सरकार हर तरह से वह प्यास कर रही है जिसकी वैसे कॉरोना वाइरस को रोका जा सके तो इसके एक मात रुपाय बता को बढ़ाना चाहिए कुछ लोगों का कहना है कि नहीं बढ़ाना चाहिए कई मुख्य मंत्री कई राज्यों के मुख्य मंत्री ने प्रदान मंत्री जी से कॉंफरेंस की उनका भी क्या कहना था यह सभी आप जानते हैं कि उन्होंने भी कहा है कि लोगडाउन को बढ़ाना चा कि अभी भारत में करोना वारस के जो केस हैं साड़े उन्तिस हजार केस हैं और साड़े नौ से करवेड़ लोगों की डियाथ हो चुका है तो हमारे डॉक्टर्स काफी अच्छे बहतर तरीके से काम कर रहे हैं और हमारा एक आखरणा यह था कि तीन महीं तक साइथ 30,000 के उपर चला जाए लेकिन आज 28 तरीक को ही 30,000 के आसपास में हो गया है तो हमारा साइथ ही हो सकता है कि तीन महीं तक यह 35,000 के उपर भी आगड़ा चला जाए हम ऐसी स्तिती में अगर यह लोगडाण खुलता है तो भारत की स्तिती बहुत ही बेकार हो जाएगी और आर्टिक स्तित से लेके एक भीमारी बहुत पूरे भारत देश में फैल जाएगी भारत सरकार इस पर पूरत तरीके से विचार कर रही है और सभी का अपना अपना लेड़ा मान रही है अगर इस कंडिशन में आपको जैसा पता हुआ कि मुक्य मंत्री ने प्रदान मंत्री जी से कॉंफरें पर फसे हुए है हमारा क्या होगा तो साइद ऐसा हो सकता है तीन में तक प्रदान मंत्री जी माने प्रदान मंत्री जी कोई ऐसा एनौशमेंट कर दें जिससे की आपको कोई राहत मिल जाए या आपको कुई ना कोई ऐसा बचावी केंद्र जोरूल वो देंगे जैसा कि से मुख्य मंत्री आदेत्य योगीनाजी ने भी 328 बसाइभागय मंट्रवच को अपनी उत्तापध लाये गया है। बैसे बीच के नो दस हजार के करवन लोगों को लाए गया है 9295 ऐसी कुछ 10,000 के करवन लोगों को लाए गया है मत्रप्रदिश सरकार भी पूरे जोस में लगी हुई है कि दूसरे राज्यों से जो हमारे फस्यों लोग हैं उनको भी लाए जाए तो हर सरकार हर राज्य अपने अपने प्रयास में लगा हुआ है और हर तरह से आपको एक साहस देने का प्रयास कर रहा है इस समय हमको क्या करना चाहिए इस समय की 99% है कि लोगडाउन भड़ेगा इसमें अगर 1% लोगडाउन नहीं भड़ता है तो भारत की स्तिती बहुत ही खराम उने वाली है हर तरह की परिसानी आने वाली है भारत आर्थिक स्तिती से देखा जाए तो भारत की कंडिशन बहुत हद तक नाजुक है भारत में ऐसे कई लोग हैं भारत में जो ऐसे काफी मिडल क्लास के फैमली है या गरी फैमली है वो इस स्थिति को समाल लेकले अभी ततपर नहीं है तो लोगडाउन भड़ेगा आप लोगों को सबर रखना है और भारत सरकार का जो फैसला है उसको आपको अटल लेना है हम लोग भी लोगडाउन में हैं हम जाना चाते तो जा सकते थे लेकर हम नहीं गए हैं हमने लोगडाउन का पूरा तरीके से पालन किया है काफी लोगों के कारण lockdown का था हम इसमें काफी जो हमारे रिपोर्टर्स हैं जो टीम है उन लोगों के हम सहयता करने भी लगे हुए थे उन लोगों को समझाना या कोई भी चीज़ों है जहां पर दिक्कत आती थी अधिगारी से लेटेड तो वहां पर उन्हें help की जाती थी अब भी हम help कर रहे हमारा staff है अभी चुटी पर है तो इस वह से हमें आपको अपडेट देने में थोड़ा सा समय लग जाता है तो इसके लिए हम छमा मागते हैं हमसे काफी लोगों ने का है तो हम इसलिए ये वीडियो आपके सामने लेकर आया है तो दोस्तों आप अगत सेविंग की होगी आप उस सेविंग का यूज करके आप उस समय तक जहां है वहीं पर रह सकते हैं अगर आपको पैसी की सम्मेंदलित को दिक्कदार ही है जो वहाँ का आसपास का एरिया है जहां या आपको वह किराधार हैaire है मगतन मालिक है उससे आप प्रुक्रश कर सकते हैं कि आपको वो एक मेने तक चूट दे सके तो इसके लिए भारत सरकार या पुलिस के बड़े अजगारी से भी आप सपूर्ड ले सकते हैं दोस्तों मैं आपको एक जानकारी और देना चाहूंगा कि बहुत सारे लोग प्रक्ति गूगल पर प्रक्ति मीडिया डालेंगे हमारे पूटल आ जाएगा वहां जाके आपको हर तरह की अपडेशन मिल जाएगे दोस्तों आज की वीडियो हम यहीं कतम करते हैं